समाजवादी पार्टी में विवादों के बीच अखिलेश यादव ने अज लखनों से अपनी रत यात्रा के जरिये चुनाविय अबियान का आगास किया उनके रत को सबा सुप्रीमूम उलायम सिंग यादव और शिफपाल ने हरीजंडी दिखा कर रवाना किया अलाकि रत में तब्तील की गई हाई टेक मर्सेडीज बस मुश्किल से एक किलोमीटर चलने के बाद खराब होकर रुप गई इसे वेले अखिलेश के इस कारिक्रम में काफी चौकाने वाली तस्वीरे देखने को मिली जैसा की कयास लगाय जा रहे थे कि चाचा शिफपाल यादव अखिलेश की इस रत यात्रा में शामिल नहीं होंगे इसके उलट शिफपाल यादव ना सिर्फ वहां पहुँचे बलकि अखिलेश को शुप कामनाएं भी थी वही रत्रियात्रा से पहले सबा को सम्बोधित करते हुए अखिलेश यादव ने कहा कि यूपी का चुनाव देश की दिशा तय करेगा और यह सरकार दोबारा लाने का समय है अखिलेश यादव ने कहा कि उत्तरपरदेश की जनता एक बार फिर से इतिहास दोहर आएगी यूपी का चुनाव देश की राजनीती बदलने का है देश किनके हातों में हैं सोचना पड़ेगा समाजवादी विचारधारा को और बढ़ाना है इस दोरान अखिलेश ने अपनी पार्टी के उपलब दिया भी जनता के सामने रखी वहीं अखिलेश के बाद मुलायम सिंग यादव जनता को समोधित करने पहुँचे लेकिन यहां एक और तस्वीर हैरान करने वाली दिखी कि अखिलेश के भाशन के बाद भीड वापस होने लगी यहां मुलायम सिंग यादव बोलते रहे लेकिन भीड नहीं रुकी ऐसा लग रहा था कि मानू नेता जी को कोई सुनना ही नहीं चाह रहा था यह तस्वीरे भी आपको दिखाते हैं कि किस तरह से लोग अखिलेश के भाशन के बाद सभा से वापस जा रहे हैं यहां मुलायम सिंग यादव ने भी मुख्यमंत्री अखिलेश यादव को शुपकामनाई दी और साथ ही साथ नसीहत भी दे डाली कि अच्छी बात है कि रत्यात्रा निकल रही है सिर्फ नारो से काम नहीं चलेगा यह जवानी किसके नाम अखिलेश भाईया तेरे नाम इस तरह के नारो से काम नहीं चलेगा ये सब बाते मुलायम सिंग्यादफ ने कही और कहा कि चुनाव जीतना है और सरकार बनानी है तो जम कर मैनत करनी पड़ेगी लकनों से डीबिलाइफ के लिए रतिभान त्रिभाटी की रिपोर्ट तो परिवार में जारी जगड़े के बीजात से अखिलेश यातफ ने चुनावी बिगुल फूग दिया है फिलाल समाजवादी पार्टी में सब कुछ ठीक नजर आ रहा है और अब सभी चुनावी अभियान को सफल बनाने में जूटे हैं रतियात्रा के बाद अब सब की निगाहे 5 नवंबर को हुने वाली रजत ज्वनती समारोपठी की है देखते रहे डिपिलाएव